आज मैं आपके साथ Karele Ki Sabji शेयर करने वाली हूँ। आपने कई तरह की Karele Ki Sabji खाई होगी, लेकिन इस तरह से कभी नहीं बनाई होगी। karela अक्सर कुछ लोगों को नहीं पसंद, इसलिए वो नहीं खाते, लेकिन इस तरह से बनाएंगे तो हंड्रेड परसेंट वो ज़रूर खाएंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Tazu ki rasoi में आप सबका स्वागत है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Karele Ki Sabji बनाने के लिए हमने लिया है प्याज, धनिया पत्ती, करी पत्ती, टमाटर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, ज़ीरा, लहसुन और करेले। सबसे पहले हम करेले लेकर इसे बीच में काट लें। काट कर इसके अंदर के सारे बीज अलग कर लें। देखिए, इस तरह से मैंने सारे बीज को अलग कर लिया है। अब हम इसके छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे। देखिए, मैंने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में इसे काट के रख लिया है। अब इसे एक बाउल में डालकर पानी से वॉश कर लें। वॉश करके पैन में डाल लें। उसमें डेढ़ ग्लास पानी डालें। एक चम्मच नमक डालें। नमक डालकर इसे मिक्स कर लें। हाई फ्लेम पे पाँच मिनट इसे उबाल लें। तब तक हम मसाला कूटनी लेके लहसुन डालें। मैंने आठ से दस लहसुन की कलियां ली है। एक चम्मच जीरा डालें। इसे दरदरा कूट लें। देखिए, इस तरह से दरदरा कूट लें।
पाँच मिनट हो चुके हैं, फ्लेम को बंद कर लें। छाननी की मदद से प्लेट में काढ़ लें। इस तरह उबाल के काढ़ने से इसका कड़वापन चला जाएगा। स्टोव ऑन कर लिया है। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डालें। तेल को थोड़ा गर्म होने दें। तेल गर्म हो चुका है। आधा चम्मच राई डालें। राई को थोड़ा क्रैकल होने दें। दस से बारह Kari patta डालें। मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक से चॉप करके रख लिया था, वो डालकर लाइट ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लें। देखिए ये लाइट ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें लहसुन जीरा जो हमने दरदरा कूट के रख लिया था वो डालें। डालकर इसे फ्राई कर लें। ये फ्राई हो चुका है। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर लो फ्लेम में इन मसालों को भून लें। मसाले अच्छे से भून चुके हैं। इसमें चार मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक चॉप करके रख लिया था, वो डालें। दो मिनट इसे सॉफ्ट होने तक पका लें। इसमें टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखें। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। जो हमने करेले को उबाल के रख लिया था वो डालें। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालें। डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। स्वाद अनुसार नमक डालें। नमक डालकर इसे अच्छे से मिला लें। इसमें आधा गिलास पानी डालें। पानी डालकर फिर से एक बार इसे मिला लें।
ढककर हाई फ्लेम पे पाँच मिनट इसे पका लें। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अभी थोड़ा इसमें पानी है, पाँच मिनट इसे और पका लें। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। ये अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालकर इसे गार्निश कर लेंगे। देखिए टेस्टी Karele Ki Sabji बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट करें, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you. अल्लाह हाफिज़।